गाइज आपको पता है fireboltt की एक कमाल की वॉच आने वाली है। यस गाइज, नाम है fireboltt की dagger आने वाली है। यस, बहुत ही तगड़े फीचर्स के साथ आने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एक चीज़ रिवील कर देता हूँ यहाँ पे, जो है AMOLED display. Yes, AMOLED display के साथ ये वॉच आने वाली है और बहुत ही जल्दी, मतलब आप समझ सकते हो इस वीक के अंदर आ सकती है। यस, आपने सही सुना, इस वीक के अंदर आ सकती है। तो इसी के बारे में बात करेंगे, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ यहाँ पे, क्या क्या कुछ नई चीज़ें मिलेंगी इसमें। और fireboltt की बहुत टाइम बाद सर्कुलर डायल में एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी आपको, तो ये बहुत ही कमाल की बात है, ठीक है। देखते हैं गाइस क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं। और वैसे आप चैनल पे आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन कॉल कर सकते हो, साथ में आप हमारे Techpoke चैनल को भी टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम अमेजिंग डील डालते रहते हैं। low price लिंक आपको बेस्ट प्रोडक्ट पे मिलती रहती है और बहुत ही जल्दी बहुत ही एक्साइटिंग चीज़ आने वाली है, तो स्टे ट्यून रहेगा हमारे चैनल पर, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इस अमेजिंग preview video को। Fireboltt dagger, yes guys, look और फील देखो एकदम रगेड है। पहले तो मैं आपको बता दूं, टफर देन यू थिंक. जैसे कि अब मतलब fireboltt इस चीज़ पे काम कर रहा है कि मतलब रगेड वॉच आपको दे खासकर और प्रीमियम लुक दे साथ में। मेटेलिक बेल्ट के साथ कहीं ना कहीं हर एक वॉच प्रीमियम लग रही है इनकी, और ये बहुत अच्छा काम कर रही है fireboltt, ठीक है। Tougher than you think. Quick view की बात करें, इससे पहले हम मेन चीज़ों पे चलते हैं। शॉक प्रूफ metal बॉडी मिलती है, ड्यूअल चैम्फर्ड क्राउन मिलता है, तो ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे प्रॉपरली यहाँ पे जो metal बॉडी है आपकी प्रीमियम लुक देगी आपके हाथ पे, और I P sixty eight rated भी है ये। हाईली ड्यूरेबल ग्लास, यहाँ पे two point five D curve glass तो नहीं है, फ्लैट डिज़ाइन है, बट एक रिंग प्रोवाइड करेगी। स्क्रीन गार्ड ना भी लगाओ तब भी चल जाएगी ये वॉच, और मतलब रगेड है तो ऑब्वियसली बात है। हाँ, उसके जितनी रगेड नहीं है जितनी आपकी fireboltt की कोबरा थी, बट अगेन ये प्रीमियम के साथ साथ एक स्पोर्टी लुक के साथ साथ रगेड भी है। 1.43 इंचेस की लार्ज डिस्प्ले मिलती है, 326 पिक्सल साइज मिलता है, तो यहाँ पे ये अच्छा काम किया fireboltt ने, डिस्प्ले साइज बढ़ा दिया है और बेजल जो है वो ऑलमोस्ट कम कर दिए इन्होंने, ठीक है। जो रिंग के अंदर यहाँ पे डिस्प्ले इन्होंने छुपा दी है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा। येस, इसमें 24/7, 24 घंटे सातों दिन ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन रख सकते हो आप, ठीक है। अब सातों दिन तो नहीं चलेगी, कम चलेगी, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे आपकी ये चल जाएगी अराउंड 2 टू 2.5 डेज तक आराम से रन कर जाएगी ये। आगे बात आती है, क्योंकि मेरे को ना fireboltt की जो कोबरा है वो आराम से 3 डेज़ का बैटरी लाइफ दे रही है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे, ठीक है। आप जरूर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना आपको कितने दे रही है fireboltt की Cobra. Bluetooth calling, call recent logs, speaker, phone, mic, yes. तो यहाँ पे stay connected with the world. यहाँ पे सिंगल ब्लूटूथ चिप का ऑप्शन तो नहीं लग रहा है मेरे को, बट अगेन अभी कंफर्म नहीं कर सकते, बट अनबॉक्सिंग में आपको पता चल जाएगा। वॉइस असिस्टेंट देखने को मिल जाता है, गूगल सीरी को आप एक्टिवेट कर सकते हो थ्रू द वॉच इटसेल्फ, और लाउडनेस बहुत ही तगड़ी मिलने वाली है आपको। मैं ये यहाँ पे आपको कंफर्म कर सकता हूँ क्योंकि जो fireboltt की टॉक सीरीज़ है, fireboltt की टॉक प्रो है, टॉक अल्ट्रा है, टॉक 3 है, टॉक 2 है, उसमें लाउडनेस बहुत ही तगड़ी मिलती है, बहुत ज़्यादा मिलती है। स्पोर्ट्स मोड 100 से ऊपर स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे इसमें आपको, एज सच कोई डाउट नहीं है।
और साथ में 400 हंड्रेड एम एच की लार्ज बैटरी कैपेसिटी है। तो गाइस यहाँ पे रन टाइम तो तगड़ा मिलना ही है आपको। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे मेरे ख्याल से थ्री डेज़ तक का पूरा निकाल देगी, कॉलिंग पे ये थ्री डेज़ तक का चल जाएगी वॉच ये, ठीक है। उसी के साथ साथ देखो यहाँ पे बताया भी गया है पंद्रह दिन का बैटरी लाइफ है, तीस दिन का स्टैंड बाय पे टाइम है। Fireboltt हेल्थ स्लीट, यहाँ पे heart rate, S P two level monitor और स्लीप ट्रैकिंग का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। I P sixty eight rated है, तो जैसे मैंने आपको बताया one point five metre up to thirty minute तक डीप स्विमिंग के लिए अवेलेबल नहीं है ये, बट हैवी रेनिंग वेनिंग में चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। हैंड वैंड वॉश करोगे तो ख़राब नहीं होगी वॉच ये। गेट एक्स्ट्रा फीचर्स, यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हो वॉच में, बट ये ध्यान रखना अलार्म जब बजेगा रिंग नहीं बजेगी, वाइब्रेट होगी वॉच। वेदर वाटर रिमाइंडर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा इसमें आपको। अलार्म स्टॉप वॉच भी है, फाइंड माई फ़ोन, ये सब चीज़ें जो मिल जाएंगी आपको। Be your own style icon, दो से तीन कलर शेड्स में देखने को मिल जाएंगी और यहाँ पे दोनों ही कलर शेड्स मेरे को तो अच्छे लग रहे हैं। और आगे बात करेंगे, अभी कुछ चीज़ और बताना चाहता हूँ मैं इस वॉच के बारे में। यहाँ पे टन्स ऑफ वॉच फेस भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे कुछ चीज़ें ये बताने वाली है कि यहाँ पे twenty two M strap size रहने वाला है आफ्टर मार्केट का। येस, इसमें स्ट्रैप्स चेंजेबल रहेंगे, आप चेंज कर पाओगे, बट ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये आपके लार्ज टू मीडियम रिस्ट के लिए परफेक्ट है, बट थिन रिस्ट पे, सॉरी टू से, थिन रिस्ट पे वॉच अच्छी नहीं लगेगी, ध्यान रखिएगा गाइस, ठीक है। लार्ज टू मीडियम रिस्ट के लिए परफेक्ट ये वॉच रह सकती है। और उसी के साथ साथ लुक और फील तो प्रीमियम है ही, मतलब आपको मिल जाता है इसका स्पोर्टी लुक ओवरऑल, और कहीं ना कहीं metal का फिनिशिंग तो है ही इसमें, ठीक है। यहाँ पे क्विक व्यू की बात करें, हाईली ड्यूरेबल ग्लास, जैसे मैंने आपको बता दिया सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, क्योंकि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, ठीक है। फुल metal बॉडी मिलती है, बेस इसका पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, और सौ प्लस स्पोर्ट्स मोड तो देखने को मिल ही जाएंगे। कब आएगी सेल पे ये मैंने आपको बता दिया, इसी वीक आ सकती है। और प्राइसिंग क्या रह सकती है, एक्सपेक्टेड प्राइस क्या रह सकता है, देखिए बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं। एक्सपेक्टेड प्राइस का रह सकता है अराउंड फोर थाउजेंड रुपीज़ के अंडर रह सकती है। येस, चार हज़ार रुपये से अंडर ही होगी। आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि हो सकता है कि थ्री फोर डबल नाइन या थ्री ट्रिपल नाइन तक के प्राइस ब्रैकेट में देखने को मिल सकती है वॉच। अब मैं कंफर्म नहीं हूँ, बट अनबॉक्सिंग में आपको एक्जैक्टली कंफर्म मैं बता दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल ये था एक आप सभी के लिए preview video Fireboltt की dagger के लिए। कौन कौन एक्साइटेड है dagger के लिए, आप ज़रूर मेरे को कमेंट बॉक्स में बता देना। तो गाइस मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.